Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए, आज मैं आपके लिए जो पर्स लेके आई हूँ वो मैंने ना, ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ, ये हमारी थ्री प्लाई की ऊन है और हमारा जो क्रोशिया है वो 3.50 mm का है। तो हमने इससे ही ये बनाया है और ये इतना आसान सा पर्स है कि आप है ना अपने किसी भी ड्रेस के साथ बना सकते हो, किसी भी ड्रेस के साथ ले जा सकते हो और सिर्फ आप है ना पाँच दस से पंद्रह मिनट में इसे पूरा का पूरा बना लोगे। तो चलिए इसे फटाफट से शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपको ये पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और लाइक करना आप भूल जाते हैं तो लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए इसमें हमने नॉट लगा लिया। अब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस हम इसमें चैन लेंगे, एक चैन और ले लेंगे तो ये ग्यारह हो गई। और ये देखिए एक चैन ले ली हमने और, और इसमें फर्स्ट वाली चैन में ही डाल के हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। हाफ डबल क्रोशिया क्या होता है कि जिसमें हम है ना तीनों फंदे ये एक साथ निकाल देते हैं, तो ये हमारा है ना हाफ डबल क्रोशिया होता है। ठीक है, इस तरह से। तो इसमें ना पूरे में हम इसी तरह से ना हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, ये हम हर एक चेन में डालते हुए इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बना रहे हैं। और जो ये हमारी लास्ट वाली चेन है ना, ये देखिए, ये जो हमारी ये लास्ट वाली चेन है, इसमें हम एक और हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर इसी में देखिए डाल के एक और हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये लास्ट वाले में हमारे तीन हो गए। और फिर हम हर एक चैन में दूसरी साइड से एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। तो ये पूरे में यहाँ तक बना लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये इस तरह से हमारे पूरे में हमारा बन गया है, ये मैंने आपको दिखा दिया। उसके बाद में हम एक चैन लेंगे, इसे पलट लेंगे और ये जो फर्स्ट वाली चैन है उसी में डाल के एक बार फंदा crochet के ऊपर, ये देखिए दो बार और ये तीन बार, और ये इस तरह से निकाल के हम एक पफ निकाल लेंगे, बना लेंगे। फिर अगले वाले में डालेंगे, फिर से तीन बार फंदे crochet के ऊपर डालेंगे और फिर से ये सारे फंदे निकाल लेंगे और फिर इसे निकाल लेंगे। तो ये दूसरा पफ हमारा बन गया। ऐसे ही यहाँ पे हमें ना आठ पफ बनाने हैं, ठीक है।
हर एक चैन में इस तरह से डाल के हम ये देखिए ऐसे आठ पफ बना लेंगे। तो हमने चार चैन में चार बना लिए, चार और बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये हमने है ना टोटल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ पफ बना लिए। फिर अब अगले वाली चैन में हमें है ना, ये देखिए तीन बार फंदे crochet के ऊपर लिए और एक पफ बना लिया। फिर इसी में डाल के हम एक पफ और बनाएंगे, ठीक है, इस तरह से। तो इसी में, इससे आगे वाली में हमने दो बार पफ बनाए, फिर उससे आगे वाली में हम फिर से डालेंगे और इसमें भी हम दो बार पफ बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, ये दो बार हो गए। फिर इससे आगे वाले में डालेंगे और इसमें भी हम दो बार पफ बनाएंगे, ठीक है। तो तीन चैन में हमें है ना दो दो बार पफ बनाने हैं। ये देखिए इस तरह से ये हो गया। अब हम ये आगे आ गए, इसमें हमें एक बार ही पफ बनाना है। फिर अगली चैन में जाएंगे, फिर उसमें भी एक बार ही पफ बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। अब जितनी ये बची हुई चैन है ना, सब में एक एक बार ही पफ बनाना है। तो ये देखिए पहले हमने आठ पफ बनाए, फिर तीन चैन में हमने दो दो करके पफ बनाए और फिर जो ये आगे बने हैं वो मैं आपको गिन के दिखा दूं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इधर साइड भी ये आठ ही पफ बने हैं, ठीक है। अब हम इसे है ना यहीं पे पलटेंगे और पलटने के बाद एक चैन लेंगे और ये देखिए इस तरह से हर एक में डालते हुए हमें एक एक हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। इसमें हमें कहीं नहीं बढ़ाना है, हर एक चैन में ऐसे ही पूरे में हम ये हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, तो ये पूरे में ऐसे ही बना लेंगे, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये पूरे में हमने इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। उसके बाद में हम ये पिंक वाली ऊन इसमें जॉइंट करेंगे, ठीक है, इस तरह से। तो ये इसमें हमने जॉइन कर दी। जॉइन करने के बाद यहीं पे डाल के इसे सिंपली जॉइन कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से जॉइंट हो जाए। उसके बाद में एक चैन लेंगे और फिर हम इस तरह से है ना ये हम तीन ये लेके फंदे लेके हमारा ये एक पफ बन जाएगा। फिर अगली चैन में डालेंगे, फिर से हम है ना तीन फंदों का एक पफ बनाएंगे।
उसके बाद में आगे बनाएंगे। तो ऐसे ही हमें ना आठ चैन में आठ पफ बनाने हैं, ठीक है। ये तीन बन गए हैं, पांच और बना लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा है ना ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हमारे ये पफ बन चुके हैं। अब हमें जो अगली छः चैन है, ठीक है, अगली जो हमारी छः चैन है उनमें हमें है ना दो दो बार ये पफ बनाने हैं, ठीक है। इस तरह से देखिए इसमें बना दिया, फिर अगले में बनाएंगे। अगली जो हमारी है ना छः चैन होंगी ना आगे, उन सब में हमें ना दो दो बार है ना आ, ये पफ हमारे बनाने हैं, ठीक है। दो चैन में हम बना चुके हैं दो दो पफ, ऐसे ही चार और चैन में बना लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमने है ना ये पहले आठ पफ बना लिए थे हर एक चैन में, फिर हमने दो दो करके, ये देखिए दो दो करके हमने छः चैन में बना लिए हैं। और फिर अब हम ये आठ एक एक पफ हर एक चैन में इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए ये भी हमारे तीन बन गए हैं और बनाएंगे। और उसके बाद में फिर से हमने जैसे ये बनाए थे ना हर एक चैन में एक एक हाफ डबल क्रोशिया, वैसे हम इसमें ना बना लेंगे। तो ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से है ना मैंने पूरे में ये हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है, ठीक है। ये देखिए यहाँ तक बना लिया। अब हम इसे ना यहीं पे कट कर देंगे और ये दूसरा कलर हम इसमें ना ज्वाइंट कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ये दूसरा कलर हम इसमें ना ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन करने के बाद यहाँ पे फिर से एक चेन लेंगे और सॉरी एक सेकेंड, ये ज्वाइन करने के बाद यहीं पे डाल के ना इसे थोड़ा मजबूत कर लेंगे एक सिंपल क्रोशिया से। फिर एक चेन लेंगे और फिर यहाँ पे डाल के इस तरह से फिर से पफ बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। इसमें हम पहले है ना आठ चेन में आठ पफ बना लेंगे और फिर जो ये बची हुई चेन है उनमें ना दो दो पफ बनाएंगे। पहले हम आठ पफ बना लेते हैं, उसके बाद दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमने आठ है ना पफ बना लिए हैं। उसके बाद में हम है ना बारह चैन में अब हम दो दो पफ बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। इसी में दोबारा से बनाएंगे। अगली जो हमारी बारह चैन है ना उनमें हमें आ, दो दो पफ बनानी है, ठीक है। इस तरह से ना एक चैन में हमें दो पफ बनाने हैं।
ये देखिए, ये हो गया। इसके बाद में बारह चैन में हम बारह पफ सॉरी बारह नहीं बारह चैन में हम दो दो पफ बनाएँगे, यानी कि टोटल हम चौबीस पफ बनाएँगे। उसके बाद में हमारे आठ चैन बचेंगी और आठ चैन में हमें एक एक ही पफ बनाना है, ठीक है? तो ये है ना लाइन पूरी करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, ये पूरे में हमने वैसे ही बना लिया है। पहले आठ चैन में हमने आठ पफ बनाए और फिर बारह चैन में हमने दो दो पफ बनाए, एक चैन में दो पफ, ठीक है? उसके बाद में फिर से हमने ये आठ चैन में आठ पफ बनाए। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ पफ हमारे एक एक हैं और ये हमारे सारे दो दो पफ हैं, ठीक है? अब हम इसे यहीं पे है ना कट कर देंगे और इसमें हम है ना ये दूसरा कलर जोड़ देंगे। अगर आपको इसी कलर से बनानी है तो आप इसी कलर से भी बना सकते हैं, उसमें कोई ऐसा इश्यू नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में ये देखिए इस तरह से हम नॉट लगा के इसमें इसे अच्छे से जॉइन कर देंगे और यहीं पे डाल के इसे एक सिंपल क्रोशिया से और अच्छे से जॉइन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में एक, दो, दो चेन हमें बनानी है और ये देखिए यहाँ पे ना इस तरह से यहाँ पे ऐसे डाल के हमें अब एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाना है। देखिए इस तरह से निकाल डालना है, फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाते हैं ना सेम वैसे ही दूसरी तरफ से निकाल के और ये हमने बना लिया डबल क्रोशिया, ठीक है। इधर से डाला, इधर से निकाला और ये डबल क्रोशिया बना लिया, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये देखिए ऐसे ही हम पूरे में ये डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये हमारा है ना इस तरह से पूरा बन के है ना तैयार हो गया है और हल्का सा इसमें कर्व आ गया है, जैसे कि है ना पर्स में होना चाहिए, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ऐसे ही मैंने एक और बना लिया है ये सेम टू सेम इसी तरह से। और अब हम इसे ना इसमें ज्वाइन करेंगे। तो इसे ज्वाइन करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए इस तरह से दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। ये है ना ग्रीन वाला जो है ये इसमें ये देखिए, इन दोनों को एक साथ हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद में दोनों की चेन में डालते हुए, ये देखिए, इस तरह से हम सिंपल क्रोशिया बनाते जाएँगे। ये देखिए, दोनों में डालना है, इसमें भी और इसमें भी, दोनों में डाल के हम ये सिंपल क्रोशिया बनाते जाएँगे तो ये अच्छे से है ना ज्वाइन होता चला जाएगा। ये देखिए, और ये मैं आपको दिखा दूं, ये इस तरह से काफ़ी अच्छी तरीके से जॉइंट हो जाएगा। तो ये पूरा जॉइन करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये हमारा है ना पर्स बन के रेडी हो गया है। ये देखिए, ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। और हाँ, ये भी मैं आपको बता दूं, अगर आपको इससे भी बड़ा बनाना है तो आप क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे आठ की जगह दस, पहले सिंपल एक एक डबल क्रो ये पफ बनाएंगे और उसके बाद में जो ये इधर वाली चेन है उनमें हम दस इधर और दस इधर बनाएंगे और जो बीच वाली ये चैन बचेंगी सब में आपको है ना दो दो पफ बनाने हैं। तो ये इससे बड़ा बन जाएगा। और बड़ा बनाना है तो इसी तरह से है ना ये बड़ा होता चला जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा लगेगा। और अगर आपको इससे भी बड़ा करना है तो यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया के बजाय आप डबल क्रोशिया बना लिए तो ये ऑलरेडी है ना थोड़ा बड़ा हो जाएगा। वैसे मुझे है ना ये इतना बड़ा और इस तरह से ही बनाना था तो मुझे ये काफ़ी पसंद आया है। ये देखिए, अगर हम इसे ऐसे भी रखें तो ये काफ़ी सुंदर है। हो गया। उसके बाद में ना मैंने ना ये दो उनसे बना रही हूँ, जो इसकी तनी हम बनाएंगे ना वो दो ऊन से ले रही हूँ मैं, ये भी इसी में अटैच कर लूँगी। अगर आप है ना ये चारों ऊन से बनाना चाहते हैं तो चारों से बना लीजिए, नहीं तो जो आपको एक कलर पसंद है तो आप सिर्फ एक ही कलर से बना लीजिए, ठीक है। तो वो आपकी है ना खुद की मर्जी है कि आपको कितने कलर से ये बनाना है। तो ये हमने देखिए एक सिंपल क्रोशिया बना लिया, फिर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे और ये लास्ट वाली चेन में डाल के हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से एक दो तीन चेन लेंगे और फिर ये लास्ट वाली चेन में डाल के हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से तीन चेन लेंगे और फिर से हम ये एक डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही इसे हम बड़ा करते चले जाएंगे। तो ये जितनी बड़ी बनानी है उतनी बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इतनी लंबी बना ली है और ये यहाँ पे दूसरी साइड में डाल के हम इसे अच्छे से यहाँ पे जॉइंट कर देंगे, ठीक है। जॉइन करके यहाँ से हम इसी पे ही कट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में हमें क्या करना है कि हमें ना ये क्रीम वाली ऊन लेंगे, जो ये ये वाली ऊन है ना जो हमने शुरू में लगाई थी, वो वाली, ठीक है? और ये लेके हम इधर साइड या इधर साइड, किधर भी साइड लेके इसे ज्वाइन करेंगे इस तरह से। और इसमें एक सिंपल क्रोशिया बना के अच्छे से ज्वाइन कर लेंगे। और फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ चेन ले लेंगे, नौ, दस दस चेन लेंगे और यहीं पे डाल के इसे इस तरह से अच्छे से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है? यहीं पे डाल के ये देखिए इस तरह से, और ये करके इसे यहीं पे कट कर देंगे। तो ये देखिए हमने ना पूरा का पूरा है ना ये पर्स बना लिया है। और मैंने इसमें ना ये बटन ना लगा के मैंने इसमें ना मेरे पास ये ना मोती सा रखा हुआ था, इस पे थ्रेड का वर्क है और ये गोल्डन, तो मैंने ये कुछ अलग लगाया है। और ये पता है इसमें ना अच्छे से फिट भी हो गया है, ये देखिए। और ये पर्स काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये देखिए कितने अच्छे से ये इसमें फिट हो गया है। और इसे लगाना भी आसान था, इसमें ये काफ़ी बड़ा सा छेद था, इसी में मैंने ऊन डाल के और इसे बांध दिया यहाँ पे। और मैं आपको ये थोड़ा सा अंदर से भी दिखा दूँ तो ये देखिए कितना बड़ा सा और अच्छा सा बन के ना ये तैयार हुआ है, ये देखिए। और ये ऐसे ना आराम से ना रखा भी जा सकता है, ये देखिए। और ये देखने में भी है ना काफ़ी सुंदर लगता है, क्योंकि है ना इसमें ना हर एक कलर है, आप चाहें तो इसमें ना मैचिंग के ना जो भी आपके पास सूट या साड़ी या जो भी है उसके साथ अगर ये मैचिंग में लेके जाना है तो आप ये लेके जा सकते हैं आराम से। तो आपको ये कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। Bye everyone and thanks for watching, enjoy this video. तो आपको ये कैसा लगा मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताना। बाय।